हेला एवरीवन वेल्कम बेक टू माय यूटूब चैनल सेनी लर्निंग क्लासिस मैं हूँ आपके एजुकेटर नहिया सेनी आज मैं आपके साथ डिसकस करने वाली हूं स्ट्रीन इंप्रूमेंट का पार टो इससे पहले हमने मेजर म्यूटेशन माइनर म्यूटेशन इन सब के म्यूटेशन करते हैं म्यूटेशन का यह आपके स्क्रीनिंग की बात चल लिए म्यूटेशन में तो इसमें सबसे पहले आता आपका ऑग्जोटोपिक म्यूटेशन है इस बेसिस फोर कमर्शल हमाइनो एसीड इन जापान फ्रों दा बैक्टीरियम कोर्नी बैक्रिम गुलू म्यूटेशन करते हैं जापान में कोर्न से बैक्टीरियम से कोर्नी बैक्टीरियम गुलूटा मीकस से अब ऑग्जोटोपिक म्यूटेशन में क्या होता है इसके अंदर डिफेक्ट होता है वन ऑफ दो बाय सिंथेटिक पाथवे के अंदर तो एक स्पैसिफिक बाय केमिकल चाहिए होता है उसकी नौर्मल ग्रोथ और डवलेमेंट के लिए और ऑग्जोटोपिक म्यूटेंट अर उफन यूज इन इंडेस्टिर माइक्रोबियोजी के अंदर हम यूज करते है इसका मतलब क्या है कि इसको फिनाइल एलनीन चाहिए अपनी ग्रोथ और डवलेमेंट के लिए और एक्कूमलेट करने के लिए टाइयरोसीन को ठीक है यानिकते तैयरोसीन को एक्कूमिलेट करने के लिए पी एची नेगटिव म्यूटेंट को किसकी ज़रriad परती है फिनाइल एलनीन की इस से तरह जो टाइरोसीन ढेगिटिव होता है उसको हिक्वमेट करने заб fellow female नीडियों के तैड। को टीप टीपटोफवorme Back इसमें एनलोग से रिस्टेंट हो जाता है यह कहा एक feedback insensitive enzyme इसके साथ इसमें इसमें क्या है आपका feedback insensitive enzyme इसके अंदर प्रोडक्त करिया है इसके इसमें प्रोडक्त को यूज कि आपका product है उसके इनलोग को कस्या चाहते है दो आपके प्रोडक्त तेसं का इन्यूबीशन के बारे में इसमें इसमें प्रोड़क्त को क्या है है एंजाइम की activity को inhibit कर देता है जिसके वज़े से वो पात्वे रुख जाता है ठीक है तो यहाँ पर क्या स्या गया है इस पात्वे को की जिसे feedback जो है वो ना हो पाए इसके अंदर इसके analog को use करते है ठीक है तो इस mutant में हम क्या करते है ओवर production कराते है एंड प्रोड़क्ट का माल लो आपको phenylalanine बनाना है ठीक है तो phenylalanine बनाने के लिए यह जो पात हुए है वो ना रुके ठीक है उसके लिए जो आपका feedback जो इनिबिशन है उसके लिए उसको analog use कर लेंगे इससे हो क्या हो जाता है रिजिस्टेंट हो जाता है ठीक है तो यह क्या है यह आपका analog है इस analog को use करके 7-fold increase कर देते हैं phenylalanine के accumulation पे over then tyrosine mutant जो normal tyrosine mutant है ठीक है tyrosine negative mutant है उसके comparison में जब हम इसका analog use करते हैं रिजिस्टेंट करने के लिए feedback innovation को तो उस time पे जो production है वो क्या होता है जादा होता है ठीक है 7-fold increase हो जाता है phenylalanine का production next आता है आपका revertent from non-producing mutant यानि कि reversion हो जाता है non-producing mutant का अब जो non-producing mutant है वो क्या है कुछ भी production नहीं कर रहे लेकिन उनको revert करके उनको क्या बना दिया जाता है producer बना दिया जाता है higher producer बना जाता है इस reversion के थुरू क्या हो जाता है production जो है वो high आप कर सकते है original strain के compare में जैसे याँ पे streptomyces viridifation original strain था वो production नहीं करता था लेकिन उसको revert करके revertion करके mutant बना करके उसको high production ले सकते है next है reversion mutant of appropriate oxotrop अब इसमें revert भी क्या गिया है और appropriate oxotrop भी use क्या गिया है दोनों चीज यूज की गई है तो इसके अंदर भी आप क्या मिलेगा higher production मिलेगा यहाँ पर जो strain यूज क्या गया है streptomyces viridifation यूज क्या गया है जिसको क्या चाहिए होता है homocystin चाहिए होता है क्या पर यह होता है homocystin ठीक है homocystin चाहिए होता है यह क्या है oxotrop है क्योंकि oxotrop को grow जो mutant है उसको grow करने के लिए specific biochemical चाहिए तो उसमें क्या चाहिए इसको homocystin चाहिए जो कि show करता है 28% जाधा chlorotetracycline yield को देन दा original strain ठीक है अब यहाँ पर जो आपका revertend mutant था उसने 6-fold increase करा था ठीक है यहाँ पर जब आपने उसका revertend भी कर दिया और oxytrope भी यूज कर लिया उस टाइम पर 28% जाधा production हो रहा है cyclotetracycline का chlorotetracycline का ठीक है तो इसके तुरू भी आप क्या कर सकते हो अपने strain को improvement कर सकते हो next method आता है कुछ cases में क्या होता है resistance to the antibiotic produced by the organism कुछ case में क्या क्या जाता है selection किया जाता है उन organism का जो की resistant रहते है antibiotic के लिए तो इन strain से हम क्या कर सकते है antibiotic का जो production है वो increase करा सकते है ठीक है जैसे कि streptomizes oriofacian जो है जो mutant है यह resistant है 200-400 mg per liter chlorotetracycline यह resistant है किसके लिए antibiotic के लिए और यह क्या करता है chlorotetracycline को produce करता है fourfold as compared to other original strain ठीक है next आता है some mutant with altered cell membrane permeability show high production of some metabolite अगर आप कुछ mutant ऐसे होते है जिसके अंधरब क्या करते है cell membrane की permeability को change कर देते है जिसकी वज़े से भी वो क्या करते है high production करते है कुछ metabolite का यहाँ पे example भी दिया गया है जैसे की E. coli का जो strain है वो क्या है defective lysine transport है यानि कि वो lysine का टांसपोर नहीं कर सकता लेकिन जब उसके अंदर क्या आता है cell membrane permeability को change कर दिया जाता है तो वो actively excrete करता है lysine को medium के अंदर five times higher concentration पे within the cell चीक है five times higher concentration से next है mutant have been selected to produce altered metabolite किछ mutant जो है वो select किये जाते है production के लिए जो की altered metabolite का production करते है especially in case of amino glycoside antibiotic ठीक है for example जो pseudomonas oreo-facian है वो produce करता है antibiotic pyrol nitrine लेकिन जो उसका mutant है जो mutant है इस fungus का वो four fluoropyronitrine को produce करता है ठीक है तो यहाँ पे भी हम altered कर सकते है metabolite के production को next है mutant selection have been the most successful approach यह most successful approach है लेकिन अगर आप advanced successful approach की बात करें तो उसके अंदर आप का जाता recombination and recombinant DNA technology next class में हम discuss करेंगे recombination and recombinant DNA technology कि तुरूँ आप किस तरह से strain को improve कर सकते हो I hope आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी if you like it you can like share and subscribe to my channel कि एंदर आपको